नमस्कार आप देख रहे हैं बस्ती टाइम्स 24 विवारी कस्वे के अलवर बाइपास स्थित अन्दीयल कोरल सोसाइटी में स्थित एक प्लेट का ताला तोड़कर चोर नक्दीवा आभूशन चोरी कर ले गए चोरी की वारगात सीसी टीवी में कैद हो गई चोरों की संख्या विवारी थाना पुलिस चोरी की वारदात की जानकारी मिलने के बाद गुरुबार सुबह मौके पर पहुंची और आसपास के लोगों से पूचताच किया लेकिन अभी तक चोरों का पता नहीं चल सका है बहराल व्यस्ततम अलवर बाइपास पर सोसाइटी के अंदर कंपणी में काम करते हैं और अलवर बाइपास स्थित MBL कोरल सोसाइटी के फ्लेट संख्या 3B401 में परिवार सहित रहते हैं विनेय पांडे ने फोन पर बताया कि वहद 31st of December को भीवारी से प्रयाग राज थे तपने घर जाने के लिए निकले थे और लखनव में अपने ससुराल में रुप गए थे आज वो परिवार सहित लखनव से प्रयाग राज जाने वाले थे लेकिन सुबह चोरी की वारदात की जानकारी मिलने के बाद वापस भिवारी आ रहे हैं पीवे ने बताया कि गत बुदवार की रात चोरों ने उनके फ्लेट का ताला तोड़ कर सामान दिखे दिया और नकदीवा आभूशन लेक भाग गई लेकिन फ्लेट से बाहर निकलते वक्त चोरों की तस्वीर सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई गुरुवार सुबह पर उसी उने विनैपांडे को फोन कर चोरी की वारदात की जानकारी दी तो उन्होंने सीसी टीवी कैमरे को चेक किया इसके बाद पीरित विनैप पांडे ने विवारी पुलिस को घटना की जानकारी दी विनैपांडे ने बताया कि घर में तकरीबन 4 लाख रुपे और 5 लाख रुपे के आभूशन रखे हुए थे लेकिन कितना सामान चोरी हुआ है यह उनके भिवारी आने के बाद पता चल सकेगा सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुची और सीसी टीवी कैमरे चेक करने के अलावा लोगों से खुचताच कर वारदात की जानकारी ने लेकिन अभी तक चोरों का सुराग लगाने में विपन रही है भिवारी 94 की प्रभारी रजनी ने बताया कि चोरी की वारदात की सूचना मिलने पर पुलिस ने मौका मुआयना किया है और चोरों की तलाश की जा रही है पीरित परिवार के अभी तक रिपोर्ट नहीं देने के कारण अभी तक मामला दर्ज नहीं हुआ है सीची टीवी कैमरा देखाया तो उसमें चोरों ने हमारे घर का ताला तोड़के और हमारे घर से सारा सामान तहस इधर उदर उलट उलट के सारा खोजबिन किया और हमारे अलमारी और लॉकर औगरा में रखे हुए हमारे